जब देश में कोरोना की दूसरी लहर सुनामी बन कर आई है जब देश में रोज़ाना संक्रमन के मामदे वर्ल्ड रेकॉर्ड बना रही है तब आप अपने आपको कोरोना से कैसे बचाएंगे एक शब्द जिसकी चर्चा पिछले एक साल से हर कोई कर रहा है वो है Immunity जिसकी भी Immunity जितनी ज़्यादा होगी वो संक्रमन से उतना ज़्यादा सुरक्षित है यानि आपकी रोग प्रतिरोदक शमता जितनी ज़्यादा होगी आप उतनी ही मजबूती से कोरोना का मुकाबला कर पाएंगे उसे हरा पाएंगे तो अब उस सवाल ये है कि कैसे पता चलेगा कि आपकी immunity कमजोर है क्या मजबूत immunity से कोरोना संक्रमन नहीं होगा क्या immunity बढ़ाने के लिए vitamin supplement जरूरी है बच्चों की immunity बढ़ाने के लिए आपको क्या करना चाहिए तो ये तमाम ऐसे सवाल है जो आपके जहन में पिछले एक सा से रहे हैं जिस पर आप चाहते हैं कि विस्तार से आपको बताते रहें तो आज हम आपको बताएंगे मेरे साथ श्रेया है nutritionist है श्रेया हम जब एक और शब्द है जब हम immunity की बात करते हैं तो बात होती है पौश्टिक आहार की वह आहार बच्चों से लेकर बोढ़ों तक के टाइम की बाते करती हूं और अभी भी बात करूंगी immunity overnight नहीं बिल्ड की जा सकती है immunity के लिए आपको उपना base बनाना पड़ता है मां का वो पहला दूर जिसको हम colostrum कहते हैं वहां से immunity की शुरुआत होती है तो breastfeeding सबसे पहली एक चीज़ आती है अगर हम बच्चों की बात कर रहे हैं तो जो बच्चों को स्तनपान या breastfeed मिला है definitely उनकी immunity बहुत ही अच्छी है और जब हम बात कर रहे हैं कि हम लोग air conditions में जादा आ गए हमारा lifestyle चेंज हो गया हमारे sleeping hours कम हो गया है क्योंकि तब ही हमारी healing होती है एक और चीज हमारी पीछे हट गई है वो है हमारी का आली कांजी मेरी दादी पिलाती थी हमें कांजी बना के चुकुंदर और गाजर की तो वो कांजी जब मैं पीती थी तो आजकल जो कॉंबूचा या कैफीर या ऐसी कुछ चीजे market में आ रही है प्रोबायोटिक्स तो मुझे जरूरत नहीं पढ़ती थी प्रोबायोटिक्स पीने की क्योंकि वो प्रोबायोटिक वो कांजी या फिर आजकल जो कैफीर या कॉंबूचा मिलता है या फिर जो हम तहीं खाते है चाच या लसी तो हमारे वो गट को हेल्दी कर देती है और अल्टीमेटली प्रोबायोटिक्स आपको बिमारी से लड़ने की शमता को बन करें फल्दी की चट्मी बनाए टमाटर की चट्मी जो आपके सीजन में आम है आवला है उसकी चट्मी जैम मुरबा बना के आप अपने बच्चों को सर्फ करें खुद भी जो आप मिलेट्स खाते है जाए वो नाचनी होजवार बाजरा रागी ऐसे आप मिलेट्स और लेकर आए गेहों को थोड़ा कम इस्तमाल करें बेकरी की आइटम थोड़ा बंद कर दीजे चीन को थोड़ा कम यूज करें तो और संलाइट जादा से जादा ले ताकि आपको वाइटमिन डी मिले और जो मैंने आपको अचार चट्मी कांची यह सब चीजों के बारे में ब लेकिन श्रेया मैं आपसे समझना चाहती हूं हम मेंटल हेल्थ की जब बात करते हैं हमने कई ऐसे वीडियो देखें हैं पिछले साल से लेकर अब तक जहां पर डॉक्टर्स कैसे मौराल बूस्ट करते नजर आया तो वह गाना गा रहे हैं या फिर डान्स हो रहा है या फिर और हॉस्पिटल में रूम में गाने चलाये जा रहे हैं क्योंकि सारा खिल विल्पावर का है और उसी के साथ आपके अपके अपर इसलिए आज कर जादा बताया जा रहा है कि आप फोन या अपनी जो स्क्रीन हैं उनको कम से कम यूज़ करें हम लोग लाइफस्टाइल को मे जादा ब्लेम करना चाहिए क्योंकि अगर online classes भी बच्चों की हो रही है तो वो लोग screens पर हैं या laptops पर हैं या आजकल क्योंकि हमें उनको phone देना पड़ता है और फिर हम लोग phone वापस नहीं लेते हैं तो उनके 2-2-3-3 घंटे over exceed हो जाते हैं phone से और जो वो screen है वो हमारे brain में स मेलोटनीम की secretion को कम करती है जब मेलोटनीम की secretion कम होती है तो cortisol steroid hormone बनता है जो एक stress hormone है और stress, depression एक reason है वजन बढ़ने का और obesity के साथ तो immunity definitely कम होती है और obesity के साथ फिर आपकी diabetes भी आती है और अगर diabetes आता है, hormonal imbalance आता है तो definitely आपकी immunity इतनी जादा खराब हो जाती है कि आपक अब vulnerable हो जाते हैं बिमारियों के लिए, so mental health बहुत important है और mental health की जहां हम बात करते हैं वहाँ पे आजकल most ही लोग अपने acne के लिए, skin के लिए, या फिर उनको skin allergy है, या फिर migrains हो जाते है, या बच्चे लेट उतते हैं क्योंकि वो रात को लेट सूते हैं, तो धूप में जाते हैं, environment में नहीं जाते हैं, जब दूप नहीं मिलती है, तो जैसे भी doctor ने बताया कि vitamin D की इतनी deficiency हो जाती है, और vitamin D एक underrated हमारा nutrient है, vitamin D इतना छोटा सा होने के बावजूर बहुत बढ़ा role play करता है, चाहे वो बच्चों की bones हो, growth हो, teeth हो, health हो या फिर हमारी immunity ही क्यों न में लॉटनिन उतना जादा रहेगा, depression उतना कम रहेगा, so mental state के लिए कुछ जादा नहीं करता है, सिर्फ टाइम पे सोना है और धूप में बैखना है, अभी ये बहुत valid point है, ये सारे मातपिता के लिए चिंता का विशह भी है, कि बच्चे बाहर नहीं जा पा रहे हैं, उन कि जो ये हालात हैं, इसमें कुछ parents नहीं चाहते कि उनके बच्चे बाहर निकले, खेले, क्योंकि सब के मन में डर है, सब उन्हें सुरक्षा देना चाहते हैं, और ऐसे वो कौन से activities हैं, आप ये बताईए हमारे दर्शकों को, जिसमें बच्चों को involved किया जा सकता है, फिला वो लोग उसको देखे dance करते हैं, so घर पर उनको dancing करा सकते हैं, jumping, skipping or slides करवा सकते हैं, आप spoon में जो हमारी अओ्-जर्डेश्चनल game होती है, lemon spoon वाली, वैसे वाली करा सकते हैं, डांस सबसे अच्छी activity होती है मेरे ख्याल से, और डांस से ज्यादा कुछ अच्छा ही नहीं, music उसमें होता है, आप उनके साथ खुछ dance करिए, उनकी भी skills इंपरूव होगी, तो मेरे ख्याल से dance एक best एक तरीका है, उनको active रखने का, नमबर वान, और जहां आप आपने बच्चे को क्या करती हूं सूप एक बना के देती हूं जिसमें बीच रूट यानिके चुकुंदर आलक आवला तमाटर थोड़ी सी डाल और जो भी आपके सीजनल जो भी चीज़े आपको मिलती हो गाजर उसमें डाल कर आप उसको प्रेशर कुप कर दीजे उस सूप म अपने बच्चों को जब आप देंगे विराइटी रखिए डेली मतलब हम लोग उनके डायट में अगर ब्रेड और बिस्किट बंग करके एक अलसी की पिन्नी बना के हम उनको दे दे तो भी जो फजी बच्चे भी हैं वो बहुत शौक से उसको खा लेते हैं और डेट आप तीनों एक्सफर्ट के जरीए हम इस तरह के सवाल जो हमारे दर्शक हमें भेजते हैं हम यह ले सकें ताकि आप लोग विस्तार से उन्हें बता पाएं थैंक्यू वेरी मच आप तीनों का फॉर जॉइनिंग अस